आज जो मैं आपको मूवी एक्स्पेन करने वाला हूँ इसका नामें फ्रीडा और फ्रीडा कोहलो एक मैक्सिकन आर्टिस्ट के लाइफ पर ये मूवी बेस्ट है ये मूवी उसके कॉंट्रवर्शल लाइफ पर बायाग्राफी है वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना जातो अगर आपको वीडियो चलागता है प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रू कर दिजेगा अब बिना कि जिदेरी के इस एक्स्पेनेशन को स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारी में कैरेक्टर इसकाना में फ्रिडा इसे हम बेड उपर देख सकते है बेड उपर ही वो अपने एक्जिबिशन को देखने के लिए जा रही थी इसका रिजन क्या है यह मुवी में आगे हमें पता चलेगा इसके बाद मुवी फ्लैशबैक में जब फ्रिडा यंग थी तब से स्टार्ट होती है फ्रिडा अपने फ्रेंड्स को लेकर डियागो की पेंटिंग देने के लिए जा रही थी डियागो उनकी यूनिविशिटी में निूड पेंटिंग बना रहा था तो यही को देखने के लिए आये डियागो हमारा और एक मेंटिंग बनाते बनाते डियागो की वाइफ भी वहाई वो बहुत ही गुस्सा हो गए थी क्योंकि उसे लगा कि डियागो का इस मॉडल के साथ भी चक्कर है और एक्चुल में सिचुएशन ऐसे ही थी वाइफ की जाने के बाद उस मॉडल के साथ वो इंटिमेट होने लगता है फ्रीडा और उसके फ्रेंड से देख रहे थे तो उसे आवाज लगा कर डिस्टब करते है यह उन पर चिलाया और यह सब भाग गया इसके बाद फ्रीडा अपने बाइफ्रेंड के साथ खुद के गर में इंटिमेट हो रही थे उसके सिस्टर टीना की शादी है तो आस पास सारी तयारिया चल रही थे तब ही वो अपने बाइफ्रेंड के साथ थे निक्सिन में वो उसके फादर के साथ दिखती है उसके फादर एक बहुत ही अच्छे से फोटोग्राफर थे उन्हें हमेशा से एक बेटा चाहिए था तो फ्रीडा को एक बेटे की तरह ही वो ठीट करते थे वो एक फैमिल विक्चर ले रहे थे उसमें भी फ्रीडा एक लड़के की तरह ही ड्रेस अप हुई थे एक दिन जब फ्रीडा अपने बॉइफ्रेंड के साथ स्कूल जा रही थे अचानक से गाड़ी में उसका एक्सिडन्ट हो गया इस एक्सिडन्ट में उसे बहुत चोट आई थे उसवर बहुत सारे ओपरेशन्स हुए डॉक्टर उसकी फैमिली से कहते है फ्रीडा अब चल नहीं पाएगी वो जब थोड़ी दिन बाद रिकवर हुई तो उसे घर लाया जाता है उसकी पूरी बॉड़ी पर प्लास्टर था उसके फादर ने ठान लिया था फ्रीडा को फिर से वो अच्छा करकर ही रहेंगे इसके लिए उन्होंने बहुत सारे ओपरेशन्स की है इसमें उनके सब पैसे चले गए थे फ्रीडा हमेशा बेड़ पर ही होती है तो बागी कुछ कर नहीं बाती है तो ड्राइंग करना वो स्टार्ट कर देती है एक दिन उसे उसका बॉइफ्रेंड मिलने के लिए आया वो उसे देखकर बहुत ही खुश थी इन्होंने कुछ बाते की फिर बॉइफ्रेंड ने कहा कि उसे अलग कंट्री में जाना पड़ेगा फिर बॉइफ्रेंड के जाने के बाद वो बहुत रुई फिर ने पूछा तो कहती है फिर से नॉर्मल बनना है आज फादर ने कैनवास और उसका स्टैंड फिर बनवा दिया था यानि क्यों अपने बेड में अच्छी सी पेंटिंग कर सके फिर प्रैक्टिस करती गई और टाइम खुजरता गया उसकी हैल स्लोली स्लोली इंप्रू हुई और एक दिन अपने पेरों पर वो खड़ी हो जाती है उसके फैमिली यह देखकर बहुत खुश थी थोड़े दिनों में उसे केन से चलना आने लग गया वो फिर डारेक्ली डियागो के पास पोश्चती है तो वही पेंटर है जिस हमने उसकी वाइफ पर चीट करती हुए उसे देखा था वो उसे नीचे बुला कर पोश्चती है मेरी पेंटिंग देखो मुझे बताओ क्या मैं इसे अर्न कर सकती हो क्या मैं एक अच्छी पेंटर हूँ डियागो कहता है जो रियल पेंटर होता है वो पेंटिंग को छोड़ कर और कुछ कर नहीं पाता अगर तुम्हें एक्च्वल में पेंटिंग अच्छी लगती है तो तुम आर्टिस बन जाओगे फ्रिडा कहती है मुझे इन सब बातों में इंटरेस नहीं है वो इन पेंटिंग को सेल करकर अपनी फैमिली को सपोर्ट करना चाहती है डियागो ने उसे उसकी पेंटिंग रखने के लिए कही बात में इसे उसने नोटिस किया तो उसे ये पेंटिंग बहुत अच्छी लगी वो फ्रिडा के घर पर आकर उसकी और भी पेंटिंग देखता है डियागो एक्चुल में एक प्लेबॉइ टाइप कैरेक्टर है उसके कॉन टाइम में जो भी लड़की आती है तो उसके साथ वो इंटिमेट होता है फ्रिडा को डाउट आता है कि वो सिर्फ उसके साथ इंटिमेट होने के लिए तारिफ कर रहा है इसके बारे में उसे बुछती है तो गहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है ये painting उसे सचमूच में अच्छी लगी है इसके बाद Diago Frida को एक party में लेकर गया जहाबर सब influential लोग और artist थे यहाबर Frida Diago की ex-wife से मिली Diago कुछ और लड़कियों के साथ था तो Frida और Diago की ex-wife ये दोनों बाते करते है Frida wonder कर रही थी कि Diago इतने सारी लड़कियों को attract कैसे करता है वो दिखने भी इतना खास नहीं है Diago की ex-wife कहती है कि वो हर लड़कियों में beauty ढूनता है उन्हीं beautiful नजरों से देखता है इसे वज़े से हर लड़कियों उसकी पागल हो जाती है यह movie का जो हमारा time period है गेम चलते चलते Frida ने bottle उठाई और पूरी वो कटक गई इसके बाद music चलता है और वहाँ के host के साथ वो dance करती है At the end of it उसने उसे kiss भी कर लिया था कुछ दिनों में Frida और Diago ये अच्छे friends बन गई थे एक दिन एक साथ थे तो Diago को उसे अपने studio में बुलाता है Frida गहती कि मैं तुमारे साथ intimate नहीं होना चाहती मुझे हमारे relationship सिर्फ professional रखनी है उसे इसे ज़ादा बढ़ाना नहीं है Diago ने भी उसे promise किया कहा कि हम दोने सिर्फ friends रहेंगे ये बात बोलने के बात ही एक दूसरे को किस कर लेते है अंदर जाकर एक दूसरे के साथ intimate हो गए इनका ये affair बहुत दिनों तक चला एक दूसरे के साथ बहुत ही खुश थे एक दिन Diago ने Frida से शादी के लिए पूछ लिया Frida उस पर विलियू नहीं करती कहती है तुमारे औरेडी दो शादिया हो चुकी है तुम उससे भी faithful नहीं रह सकते Diago को भी ये बात मान लेता है शादी होने के बाद भी वो continuously cheat करता रहेगा Diago ने उसे पूछा क्या तुमारे लिए ये बात इतनी जादा important है Frida कहती कि नहीं सिर्म उसे loyal रहना उसने उसे हा कह दिया इन दोनों की शाद ही हो जाती है Frida की मदर इस बात से नारास थी उसे Diago को उसके लिए अच्छा नहीं लगता जैसे कि हमें पता है Frida का इलाज करने के लिए उसके फादर को बहुत सारे financial problems आये थे इनके loans वेगरा pay करने वे भी Diago उने help करता है Marriage के party में Diago की friend ने toast किया वो गहती है कि शादी पागल लोगों के लिए होती है इनने पता ही नहीं एक दुसरी से कितना चगणने वाले हैं एक दुसरी की life है बरबात कर देंगे इन सब चीजों के बाद भी सब चीजे एइनोर करकर एक कपल अगर साथ रहे तो इसे ही सही marriage कहा जाता है वो Diago और Frida को courage दिखाने के लिए congratulations करती है Diago की ex-wife बहुत ही ज़्यादा ड्रंग हो गए वो गुस्से मुझसे कहती है तुमने इस से शादी किये Frida के accident की वज़े से वो सही से चल नहीं पाती है उसका body shape भी थोड़ा सा अलग हो चुका है Diago की ex-wife बहुत ज़्यादा गुसा करकर वहाँ से चली गई ये सब चीज डियागो सिर्फ देख रहा था तो इस पर Frida को बहुत ज़्यादा गुसा आ गया उसे मनाने के लिए आता है Frida कहती है मेरी मदर कहती है कि तुम एक हाती की तरह हो पर elephant भी अपनी wife को protect करते है तुम दो वो भी नहीं करते है Frida beautiful और Diago इतना ज़्यादा fat है तो इस जोड़ी सही नहीं लगती Frida ने कहा कि लोग क्या कहेंगे Diago कहता है मेरी एक्स वाइफ मेरे बच्चों के साथ उपर ही रहती है वो मुझे देख कर गई थी Frida इस वर बहुत ज़्यादा घुसा हो गई वो उपर जाकर उसे कहती है तुमें क्या लगता है हमारा marriage टीक नहीं पाएगा मैं इसे successful कर कर दिखाऊंगी कभी भी मेरे घर कुछ भी पना कर मत भीजना एक्स वाइफ कहती है कि अगर तुमें टीकना है तुमें उसकी फेवरिट डिश आनी चाहिए इसके बाद ये दुनों फ्रेंड्स होके एक्स वाइफ Frida को जो Diago को डिशेश पसंद है ये बनाना सिखाती है एक्स वाइफ ने कहा कि Diago सिर्फ अपने आप से प्यार करता है कभी भी वो किसी का भी अच्छा अजबन हो नहीं सकता Frida कहती है कि मैं देख लूंगी एक दिन Frida Diago के स्टूडियो में आई तो एक न्यूड मॉडल को ड्रॉ कर रहा था Frida को इस बात से ज़्यादा कुछ भी प्रॉल्म नहीं होती है इन दोनों का आज बहार जाने का प्लान था Diago घर पर ज़रा लेट पोचा वो कुछ बहार ना बना रहा था पर Frida ने जब उसे स्मेल किया तो उसे पता चल गया Diago उस मॉडल के साथ इंटिमेट होगा था वो इस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होगे पर उसे चेंज नहीं कर सकते वो इसे कहती है कि हमें पार्टी में जाना है जल्दी से नहा कराओ इस पार्टी में बहुत ज़्यादा ड्रंग हो गई थी एक आदमे Diago के साथ लड़ने लग गया था तो Frida खुद उसे बहुत मारती है Diago एक कम्यूनिस्ट पार्टी के लिए काम करता था पर जो अमिर लोग है उनके लिए वो पेंटिंग मनाता है आज Diago को ओफर मिला है अमिरिका में उसका पेंटिंग का एक्जिविशन होगा वहाँ पर उसे बहुत सारा काम मिल सकता है इसी वज़े से उसने अपनी पार्टी क्विट करती ये सब बात वो Frida को बताता है Frida को बुरा लगा Diago अब उसे दूर जाएगा पर Diago को कहता है तुम्हें भी मेरे साथ आना है इबात सुनकर Frida बहुत ही खुश थी Diago को अमिरिका में बहुत सारा फेम मिला Frida कहती है कि जिस आदमे का एंबिशन होता है उसे अमिरिका में रिस्पेक्ट दिया जाता है Diago को यहां पर बहुत ही खुश था वह मस था और पहुत सारी लड़कियों के साथ इंटिमेट होता था Frida एक बाइसेक्शुल थी लड़कियों के साथ भी इंटिमेट होती थी अब Diago को उस पर चीट करता ही है तो वो भी लड़कियों के साथ सोती है वो एक लड़की के साथ intimate हुई जो already डियागो के साथ intimate हुई थी यह दोनों बात करते हैं तो लड़की फ्रिडा से पुछती है तुम डियागो का इस तरह से behavior किस तरह से accept करती हो फ्रिडा कहती है कि वो जो है वो है जब मैंने शादी की थी तो मुझे सब कुछ पता था अब मैं उसे change नहीं कर सकते डियागो के साथ फ्रिडा भी painting करती रहती थी एक दिन जब यह दोनों एक साथ है फ्रिडा न डियागो से कहा कि वो pregnant है डियागो वरीड था फ्रिडा का bone structure पूरी तरीके से बिगड़ा हुआ है उसे पूरी body में pain होता है ऐसे में अगर वो pregnant है तो उसकी और बच्चे की दोनों की life को खत्रा है डियागो बच्चे के लिए मना कर रहा था फ्रिडा बहुत excited थी उसे बच्चा चाहिए था delivery successful हो की इसके chances बहुत ही कम थे और फ्रिडा के खुशे के लिए डियागो इस बात के लिए मान जाता है कुछ मंद स्पीत के और अचानक एक रात फ्रिडा को बहुत सारा bleeding होने लग गया उसे hospital में admit किया तो उसका miscarriage हो गया था वो होश में आने के बात जब उसे news मिली तो बहुत जादा disturbed थी उसके dead baby को दीखना चाहती थी इनी सब emotions को लेकर उसने एक heartbreaking painting बनाई डियागो एक देखकर बहुत रोता है वो फ्रिडा का बहुत अच्छे से खैल रखता है एक दिन फ्रिडा को लेटर मिला तो उसकी मदर की हालत बहुत जादा खराब थी वो अपनी मदर को देखने के लिए आए तो अपने बेड में थी उसकी date अब कभी भी हो सकती थी यहाँ पर बहुत सालों बात वो अपनी sister से मिलती है sister का अब divorce हो चुका था उसका husband उसे बहुत मारा करता था फ्रिडा को बहुत बुरा लगा उसे लगा कि अपनी sister को support करने के लिए उसे यही होना चाहिए था फ्रिडा के फादर भी बहुत जात दुखी थे फ्रिडा उन्हें सहारा देती है फादर कहते है मैं तुम्हारी मदर के साथ हमेशा जगड़ा करता था अब जब वो बिमार है तो उसकी garden का में खैल रख रहा हूँ वो अपनी वाइव से बहुत ही प्यार करते है इसके बाद ही फ्रिडा की मदर की डेथ होके अमेरिका में डियागो को एक बड़ा सा काम मिला था वाल पर पेंटिंग करने का एक काम था तो उस पर वो वर्ग अपना स्टार्ट करता है डियागो के एक वर्गर ने इस वाल पर लिनिन का पिक्चर बना दिया था यह चीज बहुत ही जादा कॉंट्रवर्शल होगी जिसके वाल थी उसने डियागो को बुलाया वो कहता है कि तुम्हें वो पिक्चर निकालना पड़ेगा डियागो ने कहा कि मेरे प्रिंसिपल की खिलाफ है ओनर कहता है तो फिर तुम्हें यहाँ से जाना पड़ेगा डियागो अब भी इस बात पर सोच सकता है जब फिड़ा मैक्सिकोस है फिर से यूर से आई तो इस बात को लेकर बात करते है डियागो अपने आपको डाउट कर रहा था उसे यही रहना है यहाँ की लाइफस्टैल पसन है तो वन्डर करता है उसे अपने पेंडिंग को मिटा देना चाहिए फिड़ा कहती है तुम जो भी करोगे और सही करोगे अब तक तुमने जो किया इससे कॉंट्रोवर्सिस खड़ी होके लोग हमेशा तुम्हारा नाम याद रखेंगे डियागो ने डिसाइड किया कि अपनी बेंडिंग नहीं मिटाएगा ओनर ने फिर जबरदस्ती वाल तोड़ दी यह सब चीज़े डियागो को इल्लीकल लगी वो अमेरिका में ही रहेकर इस सब चीज़ों को फाइट करने वाला था फ्रीडा इन सब बातों से तंग आ गई थी उसे फिर से अपनी कंट्री में वापस जाना है इस बात को लेकर इन में फाइट हुई और इस फिर से मैक्सिको में आ गए फ्रीडा के गर उसे मिलने के लिए उसकी सिस्टर आई वो अपने हस्बन के साथ नहीं है तो बहुत ये अकेला महसूस करती है कभी-कभी उसे लगता है कि उसके हस्बन के बास वापस चली जाए फ्रीडा कहती है अगर तुमें कुछ काम होगा तो ये सब चीज़े याद नहीं आएगी तुम ज़रा बीजी रहोगी सिस्टर को भी ये बात सही लगी डियाओ को आज कल कुछ भी पेंट कर नहीं रहा था उसका पूरा स्टूडियो तैसनेस पड़ा हुआ था फ्रीडा फिर अपनी सिस्टर को इस स्टूडियो को ठीक करने का काम देती है एक रात जब वो इस स्टूडियो में आई तो डियाओ को फ्रीडा के सिस्टर के साथ ही इंटिमेट हो रहा था इसवर वो बहुत गुस्टा हुई अब वो डियाओ को के साथ कोई भी रिलेशन्शिप नहीं रखना चाहती रात में डियाओ को उससे समझाने के लिए आता है कहता है उस सब बातों को कोई भी मिनिंग नहीं था मैं प्यार तो तुम से ही करता हूँ फ्रीडा कहती कि वो मेरी सिस्टर थी मैंने तुमें सिर्फ लॉयल रहने के लिए कहा था उसने कहा मेरे लाइफ में दो एक्सिटन्ट हुए है कार एक्सिटन्ट और तुम से शादी करना अब फ्रीडा घर छोड़कर एक दूसरी जगा पर रहे रही थी उसने अपना पुरा हुलियाई चेंज कर डाला वो ड्रंग हो जाती थी फ्रेंड्स को बुला कर घर में दीन रात पार्टी करती थी एक दिन डियागो की एक्स वाइब उसे मिलने के लिए आई उसकी ऐसा बाला देखकर कहती है तुमें कुछ जॉब ले लेना चाहिए यानि तुम अपने बिल्स पे कर सको अपने लाइफ को सारा कंट्रोल में ले सको फ्रिडा ने भी यही किया अपने कुछ पेंटिंग सेल करती और प्रोफेशनली पेंट करने लगके एक दिन डियागो फ्रिडा से हेल्प मांगने के लिए आया डियागो का एक फ्रेंड है जिसका नामें ट्रॉस्की इटली में जो भी चल रहा है इसके खिलाब वो रिवलुशन करता है ट्रॉस्की को अपनी जान का खत्रा है डियागो चाहता था इसके घर में रखे जहाँ वो सेफ रहेगा फ्रिडा डियागो उपर गुसा थी पर उसने उसे बहुत रिक्वेस्ट की तो मान जाती है ट्रॉस्की फ्रिडा के घर पर आया उसके प्रोटेक्शन के लिए बहुत सारे लोग फ्रिडा के घर को प्रोटेक्शन के लिए प्रिडा चड़ना चाहता था फ्रिडा भी डिसाइड करती है जो सही से चलनी पाती है पर फिर भी पिरामेट चड़ेगी ट्रॉस्की फ्रिडा से कहता है मैंने दोनों बेटों को मार दिया गया मैं जो ये जंग लड़ रहा हूँ मुझे पता है कि मैं इसमें हारने वाला हूँ पर फिर भी लड़ने के अलावा और क्या किया जाए मुझे पता नहीं उसने फ्रिडा को समझाया तुमारी जो पेंटिंग्स है इसमें यही पेंट निकल कराता है तुम्हें लगता है तुम्हारी पेंटिंग लोग को अच्छी नहीं लगेगी पर जो पेंट तुम्हारी पेंटिंग में है यही पेंट बहुत सारे लोगों ने महसूस किया है इसके बाद जब यह दोनों घर पर आये तो एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है इन दोनो वाइफ के लिए अपनी खुद की खुशी सेक्रिफाइस कर दी डियागू को सब कुछ पता चला तो फ्रीडा पर बहुत जादा गुस्सा था फ्रीडा गयती है जैसा तुम्हें अब लग रहा है वैसा मुझे हमेशा लगता था इसके बाद फ्रीडा को आफर मिला और फ्रां यह चीज उसने लेटर में भी लिखी है थोड़े समय बात जब दोनों मिले तो डियाग उसे कहता है मुझे डिवास चाहिए हम दोनों के लिए यही करना सही होगा फ्रीडा कहती है कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ पर डियाग को मानता नहीं डियाग को एक कम्यूनिस था तो गवर्मेंट की खिलाव जाकर उसने कुछ गलाज चीज़े की थी वो इस गंडरी से भाग चुका था तो फ्रीडा से क्वेस्चन किये जाते हैं फ्रीडा कहती है कि वो मेरा अब हस्बन नहीं रहा फ्रीडा जादा ट्रबल में ना आये यही रीजन था कि डियाग को उस इसकी सिस्टर आय हुई थी उसे सौरी कहती है फ्रीडा कहती है सब कुछ गल्ती मेरी ही थी जो तुम्हें उसके बास भेजना ही नहीं चाहिए था अपनी सिस्टर के साथ उसकी रिलेशनशिप अब सही हो चुकी है जैसे ही फ्रीडा की थोड़ी सी एज बड़ी तो अपनी प्लीज फिर से मुझसे शादी कर लो मुझे तुमारे साथ रहना है फ्रीडा कहती कि मुझे तुमारे रहम की जरूरत नहीं है मैं ड्रिंक करती हूँ स्वेर करती हूँ तुम मेरे साथ खुछ रह नहीं सकते डियागो ने कहा कि तुमारे भी ना मैं बरबात हो चुका अबे सबना उसका finally complete होने वाला है यह exhibition देखने के लिए वो जाना चाहती थी पर डॉक्टर ने उसे मना किया था वो अपने बेड़ से ओड़ी भी नहीं सकती उसने फिर कुछ लोग की help ली और पूरे बेड़ के साथ exhibition में पहुचा दिया मूवी के फस में हमने जो scene दिखा थ यह वही scene था एक रात फ्रिडा और डिया को एक दूसरे के साथ थे डिया को कहता है हमें एक साथ 25 साल हो चुके हैं उनकी वेडिंग अनिवरसरी तू विक्स में थी उससे पहले ही फ्रिडा ने उसे gift दे दिया उसे नहीं लगता था कि वो अब दो विक्स भी जिन्दा रहे थी इसके तुरंद बाद उसकी date हो गए उसकी life में बहुत सारी hardship थी पर हमेशा अपना जो भी pain था वो अपने काम में अपनी painting में वो डालती रही और इसी वज़े से उसकी painting बहुत ज़्यादा famous हुए इसी तरीके से movie end होती है अगर आपको वीडियो चल लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आते रहेता हुए तो प्लीज ये चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और bell notification आयंगंदाओं ने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तो तो दिलिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया